Hello friends, welcome to my YouTube channel Saraswati Commerce Academy. तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की economics का। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट, जिसका नेम है व्हाट इज microeconomics. हम इस चैप्टर को ना, हम इसमें टू वीडियो सेशन में ये वाला जो चैप्टर है वो कंप्लीट कर देंगे। हमारे छोटे-छोटे से वीडियो सेशंस बनेंगे, तो आप दोनों वीडियो सेशंस को जरूर देखिएगा। आपके जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है वो आपको फटाफट से समझ में आ जाएगा। बिल्कुल छोटी-छोटी वीडियोस होंगी, हम उसमें अपना पूरा चैप्टर जो है वो कवर अप कर देंगे। तो अब सबसे पहले देखिए व्हाट इज microeconomics. ठीक है, अभी आप प्लस वन में भी पढ़ के आए हैं microeconomics के बारे में, तो प्लस टू में भी है। इसका जो फर्स्ट चैप्टर है व्हाट इज microeconomics, हम कर रहे हैं टी आर जैन की बुक में से। तो अब सबसे पहले देखिए, economics को समझने से पहले economy का क्या मतलब है। economy का क्या मतलब होता है कि इसके अंदर ना, जैसे कि हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारी फैक्ट्रीज हैं, ठीक है, हमारे आसपास में जहां पर भी लोगों को काम मिल रहा है, अब काम मिल रहा है बदले में, उसके बदले में वो क्या लेंगे, सैलरी लेंगे, बदले में उसके क्या लेंगे, वो पैसे लेंगे, चार्ज तो कुछ ना कुछ तो करेंगे। तो एक ऐसे इंस्टीट्यूशन से वो काम करना ज्यादा पसंद करते हैं जहां से उनको पैसा मिल रहा है। तो अब इसके एक डेफिनेशन देखिए, an economy is a system which provides people to means to work. यानी कि अब ये क्या काम करता है, लोगों को काम करने का एक जरिया प्रोवाइड करता है, एंड अर्न अ लिविंग, और बदले में भी उनको क्या मिलेंगे, पैसे मिलेंगे, ताकि वो अपनी जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो अपना इंप्रूव कर सके। अब उनको काम कहाँ कहाँ से मिलेगा, फैक्ट्री से मिलेगा, फैक्ट्री में लेबर काम करती है, ठीक है, रेलवेज में भी और इंस्टीट्यूशंस में भी, यानी कि कहीं पर भी, ठीक है, economy क्या काम प्रोवाइड करती है, लोगों को काम करने के एक जरिया, कोई भी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन जो कि लोगों को काम करने का एक जरिया प्रोवाइड करता है जिससे कि वो पैसे अर्न कर सके। ठीक है, अब देखिए हमारे पास एक छोटा सा एग्जाम्पल है economics को समझने से पहले। अब लोगों की डिमांड क्या है, लोगों की डिमांड तो क्या है, अनलिमिटेड है। वो तो चाहते हैं हमारे पास एक अच्छा घर हो, पैसे हो, ठीक है, अच्छी गाड़ी हो, तो वो तो सब कुछ चाहते हैं। इतना कई बार पॉसिबल भी नहीं हो पाता, वो इतना कुछ सोच लेते हैं। तो लोगों के डिमांड्स तो क्या है, वांट्स तो क्या है, अनलिमिटेड है, लेकिन उनको पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज है वो क्या है, लिमिटेड है। इतने रिसोर्सेज सभी के पास अवेलेबल नहीं होते कि वो अपने सारे नीड्स को पूरा कर सके। ठीक है, अब देखो, अब उनकी वांट्स तो क्या है, अनलिमिटेड, रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड। अब रिसोर्सेज मान लो लिमिटेड है उनकी, ठीक है, तो उनको चॉइस करनी पड़ेगी ना कि वो अपने फंड्स को कहाँ पे यूटिलाइज करें कि जिससे उनको क्या मिले, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिले। तो अपने रिसोर्सेज को कहाँ पे उनको यूटिलाइज करना चाहिए जिससे उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जाए। ठीक है, अभी एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल है, मान लो एक पर्सन है, उसका बर्थडे है और उसके पास कितने रुपीज हैं, वन थाउजेंड रुपीज है। अब उसके पास देखो, अब वो चाहता तो बहुत कुछ करना चाहता होगा, उसकी तो जो वांट्स है वो तो अनलिमिटेड होगी, लेकिन उस, उसके पास क्या है, रिसोर्सेज तो क्या है, लिमिटेड है ना। अब उसके पास पैसे तो एक हजार रुपए हैं, अब एक हजार से ज्यादा उसके पास है नहीं है। सोच तो वो बहुत कुछ रहा है, अब वो ये भी सोच रहा है कि मैं अपने दोस्तों को पार्टीज दे दूं, ठीक है, पार्टी दे दूं, और क्या क्या कर लूं, अपने लिए ड्रेस ले आऊंगी, शूज ले आऊं, कुछ भी कर लूं। तो उसको ना, अब उसके पास है तो ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस है, है तो बहुत सारे ऑप्शंस है, तो अब उसको चूज करना पड़ेगा कि मैं कहाँ पे अपने पैसे को यूटिलाइज करूं कि जिससे मुझे ज्यादा से ज्यादा क्या मिले, सेटिस्फेक्शन मिले। तो इसका मतलब ये बताया गया है। नेक्स्ट है economics क्या है। अब economics का मतलब क्या है, इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन है। Economics is a social science concerned with the employment of a society's scarceresources. Scarceresources का मतलब यही है कि रिसोर्सेज की कमी होना, ठीक है। हमारे पास अनलिमिटेड रिसोर्सेज नहीं है, रिसोर्सेज तो हमारे पास लिमिटेड ही है। Having alternate uses to produce goods and services. अब इसका मतलब क्या बताया गया है, इकोनॉमिक क्या है, economics क्या है, एक सोशल साइंस है कि जिसके अंदर ना हमें देखना पड़ेगा हमारे पास रिसोर्सेज तो क्या है, लिमिटेड है। अब हमें देखना पड़ेगा कि हम कौन सी गुड्स वगैरह बनाएं, कौन सी गुड्स या फिर कौन सी सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करें कि जिससे उनको ह्यूमन बीइंग जो है उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिले। हमें ये बात ध्यान में रखनी है कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं उनकी कमी है, स्केर्स रिसोर्सेज हैं हमारे पास, और लेकिन हमें गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करनी है ताकि लोगों को हमें सेटिस्फेक्शन भी दिलानी है। अब इस स्केर्सिटी का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कमी का होना, यानी कि हमारे पास सप्लाई तो किसी चीज की कम है, ठीक है, लेकिन डिमांड क्या है, ज्यादा है, ठीक है। क्यों है ऐसा, हमारे पास limitedresources है, limitedresources की वजह से ऐसा होता है। अब आगे इसके दे रखे हैं कि कंपोनेंट्स क्या है economics के, microeconomics है, macroeconomics है। micro का मतलब क्या होता है, छोटा, ठीक है, और मैक्रो का मतलब क्या होता है, बड़ा। अब इसमें क्या है कि microeconomics में हम पर्टिकुलर फर्म के बारे में, हाउस होल्ड के बारे में, इनसे रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो इनसे रिलेटेड जो हम स्टडी करते हैं तो वो microeconomics के अंदर आता है, जो छोटे लेवल से रिलेटेड होती है। अब macroeconomics क्या है, इसके अंदर हम एग्रीगेट स्टडी करते हैं। इसके अंदर क्या करेंगे, हम बड़े लेवल पे स्टडी करेंगे, बड़े लेवल पे इकोनॉमिक की एक्टिविटीज देखेंगे, उनकी प्रॉब्लम्स को देखेंगे, तो एग्रीगेट जो है वो स्टडीज के अंदर करते हैं। तो फटाफट से अभी आप इतने का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी हम आगे इसके कंपोनेंट्स और इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास स्कोप ऑफ microeconomics. इसको हम इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं कि subjectmatterofmicroeconomics, ठीक है। तो अब देखिए इसमें क्या-क्या, किस-किस बातों के बारे में हम स्टडी करेंगे। Theory of demand, theory of production, theory of price determination, theory of factor pricing, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए थ्योरी ऑफ डिमांड क्या कहती है। अब देखो कि जो हमारे गुड्स हैं, ठीक है, अब यानी कि हमें ये देखना है कि हमारे लिए जो गुड्स है अब हम किस किस तरीके से उसकी डिमांड करेंगे, हम इस बारे में डिसाइड करते हैं कि हमें कौन से गुड्स लेनी है, ठीक है, उसकी डिमांड हमें कितनी करनी है। तो ये सब बातें जो है हमें डिसाइड करनी पड़ती है। अब मान लो किसी पर्सन की जो इनकम है, अब वो देखेगा कि मेरे को किन किन सोर्सेज पे अपनी इनकम को खर्च करना है ताकि मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिले, ठीक है। तो डिमांड यही बताती है कि किन किन गुड्स की डिमांड करी जाए, हमें इसके बारे में डिसाइड करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन।
थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन में क्या है कि एक फर्म क्या करेगी, प्रोडक्शन करेगी। प्रोडक्शन करने के लिए उसको काफी सारा मटेरियल चाहिए, उसको सोर्सेज चाहिए, उसको कलेक्ट करेगी, कलेक्ट करके उसका क्या करेगी, फिर वो प्रोडक्शन करेगी, यानी कि इनपुट से वो क्या बनाएगी, आउटपुट जनरेट करेगी, ठीक है। तो यानी कि इससे रिलेटेड जो रूल्स वगैरह होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन। नेक्स्ट है theory of price determination. Price किस तरीके से डिसाइड होता है, डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे भी प्राइस डिसाइड होता है। कई बार क्या होता है कि हम किन्हीं गुड्स की डिमांड क्या कर लेते हैं, ज्यादा कर लेते हैं। अगर डिमांड मार्केट में ज्यादा होगी किसी गुड्स की तो फिर क्या होगा, अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है तो प्राइस क्या होंगे, ज्यादा होंगे, ठीक है। और अगर इसी तरीके से सप्लाई तो ज्यादा है लेकिन डिमांड कम है लोगों की, तो वो प्राइस क्या होंगे, कम होंगे। इस तरीके से भी प्राइस डिसाइड किया जाता है। ये भी देख लिया जाता है कि परफेक्ट कंपटीशन है या मोनोपोली है। अब परफेक्ट कंपटीशन में क्या है, इसको हम कहते हैं पूर्ण प्रतियोगिता, यानी कि जो है मार्केट में बहुत सारे सेलर हैं, बहुत सारे बायर्स हैं, ठीक है। तो प्राइस क्या रखा जाता है, सारे जो सेलर है प्राइस को सेम ही रखते हैं। और मोनोपोली में क्या होता है कि हाँ भी सिर्फ एक ही सेलर है और बायर्स बहुत सारे हैं, तो वो अपने मन पसंद प्राइस रखेगा ना सेलर, क्योंकि एक ही है, एक ही जगह से सारा सामान मिलेगा। तो इस तरीके से डिसाइड होता है। आपका ये वाला अलग से चैप्टर है, मोनोपोली वाला भी है और डिमांड और सप्लाई वाले भी आपके अलग अलग चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो थ्योरी ऑफ प्राइस डिटर्मिनेशन में ये है। नेक्स्ट है थ्योरी ऑफ फैक्टर प्राइसिंग। अब फैक्टर प्राइसिंग में क्या है कि अब देखो कि हमारे पास ना अलग अलग गुड्स को सेल करने से हमारे पास इनकम जनरेट होती है, ठीक है। अब हम उस जो इनकम जो हमारे पास आई उसको हम किस किस तरीके से अलग अलग सोर्सेज पे एलोकेट करेंगे। हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के लिए हमें क्या क्या चाहिए, लैंड चाहिए, लेबर चाहिए, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर चाहिए। यानी कि हमें एक जमीन का एक टुकड़ा चाहिए, उसके ऊपर काम करने के लिए लेबर्स भी चाहिए, कैपिटल भी चाहिए, पैसे भी चाहिए और काम करने वाला पर्सन भी चाहिए, एंटरप्रेन्योर भी चाहिए। तो अब लैंड के ऊपर हमें टैक्स देना पड़ता है, लेबर को हमें मजदूरी भी देनी पड़ती है, कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ता है और एंटरप्रेन्योर को हमें क्या देना पड़ेगा, जो बिजनेस करेगा वो बदले में प्रॉफिट चाहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपनी जो गुड्स को सेल करने से जितनी हमारे पास इनकम आती है, हम इस इस तरीके से हम क्या कर देते हैं, उनको अलग अलग उस पर एलोकेट कर देते हैं। तो ये क्या है, हमारा स्कोप ऑफ microeconomics है। अब इसमें एक छोटा सा टॉपिक रह गया, importance of the study of microeconomics, operation of an economy, यानी कि किस तरीके से हमारी जो economy है वो चलती है, इसमें ये बताया जाता है। प्रिडिक्शन भी बताया जाता है कि भविष्यवाणी की जाती है, किस तरीके की भविष्यवाणी की जाएगी। अब यही बताया जाता है कि इसके क्या कारण है और इसकी वजह से क्या रिजल्ट निकले। अगर डिमांड ज्यादा है तो आपको पता है कि प्राइस क्या होंगे, ज्यादा होंगे, ठीक है। आगे क्या है, इकोनॉमिक वेलफेयर के बारे में भी बताता है microeconomics के किस तरीके से इकोनॉमिक वेलफेयर किया जा सकता है। तो जो हमारे इसमें है नॉर्मेटिव साइंस, नॉर्मेटिव साइंस में बताया जाता है कि किस तरीके से जो है वो हम इकोनॉमिक वेलफेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है नॉर्मेटिव यही बताते हैं कि हाँ भी किस तरीके से ऐसा काम जो हो किया जा सकता है, क्या होना चाहिए, ठीक है, जो एक्चुअल में है वो नहीं, क्या होना चाहिए उसके बारे में ये नॉर्मेटिव साइंस जो बताता है। हेल्पफुल इन इंटरनेशनल ट्रेड, जो microeconomics की स्टडी है वो इंटरनेशनल ट्रेड करने में भी हेल्प करती है। तो यहाँ पे हमारा छोटा सा टॉपिक था वो यहीं पे कंप्लीट होता है। तो आप यहाँ तक का भी स्क्रीनशॉट ले लेना। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अपने फ्रेंड सर्कल में भी वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और बाकी सारे सब्जेक्ट्स की जो playlist है वो क्रिएट है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हो, वहां पे सभी का अलग-अलग लिंक दिया हुआ है। तो फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट पार्ट हम सेकंड उसमें डिस्कस करेंगे।